नमस्कार One India Hindi में आपका स्वागत है मैं हूँ अभिशेक एम्स दिली से डिश्चार्ज होने के बाद फिर से बुद्वार को लालू प्रशाद यादब को भरती कराया गया है इसके पहले मंगलवार को बिहार के पूर्व सियम और राजत सुप्रीमो लालू प्रशाद यादब को एम्स लाया गया था जहां चिकित्सकों ने 6 घंटे तक उनको निगरानी में रखा बुद्वार को लालू यादब को स्वस्त बताते हुए डिश्चार्ज कर दिया गया था इसके बाद उन्हें राची रिम्स ले जाने के लिए दिल्ली एरपोर्ट लाया गया जहां लालू यादब की तबियत फिर से बिगड़ गई उन्हें दोबारह एम्स लाकर इमरजनसी वॉड में भरती कराया गया इसके पहले राची रिम्स के मेडिकल बोर्ट ने मंगलवार को लालू पुषाद यादब को दिल्ली भेजने पर फैसला लिया था रिम्स के मेडिकल बोर्ड ने कहा था कि लालू यादब की इस्थिती खराब होती जा रही है उनके हिर्दे और किड़नी पर असर हुआ है इसको देखते हुए लालू यादब को बेहतर इलाज के लिए एम्स दिल्ली भेजा जा रहा है वही एम्स ने लालू यादब को 6 घंटे निगरानी में रखने के बाद डिश्चार्ज कर दिया था लालू यादब को राची ले जाने के लिए एरपोर्ट लाया गया जहां उनकी तबियत फिर खराब हो गई आनन फानन में लालू यादब को एम्स लाया गया और इमर्जेंसी वाड में भरती कराया गया 73 साल के लालू यादब 4 घोटाला मामले में सजा काट रहे हैं CVI की 20S अदालत ने 21 फरवरी को लालू यादब को 5 साल की जेल की सजा सुनाई थी बताया जाता है कि लालू यादब किड़नी की समस्या समित कई बीमारियों से जूज रहे हैं ऐसे में उनको जेल की बजाय राची रिम्स में रखा गया था लालू यादब की किड़नी करीब 20 फिसदी ही काम कर रही है इस अब डेट में इतना ही दूसरी खबरों के लिए बने रही हमारे साथ